दोश्कार दोस्तों, Current Affairs का सिसला आगे बढ़ाते हैं क्योंकि Current Affairs एक बहुत important topic है और सभी exams में आता है, चाहे one day हो, चाहे prelims हो, चाहे mains हो, चाहे व्यापम के exam हो, सभी exam में Current Affairs बहुत ही important है, इसलिए Current Affairs को आपको लगतार साथ लेके चलना है, मेरा नाम है Manoj Singh, टेलिग्राम चै करिएगा लिख के जितना ज़्यादा आप लिखेंगे उतना ही ज़्यादा आपकी मेमोरी में वह चीज बैठती जाएगी और भूलेगी नहीं, Question देखिए, राज सरकार की महतपूर्ण योजनाओं की निगरानी और समिक्षा के लिए, अगर पोर्टल दे दे एक्जाम में और ये भी पूज़ दे कि इसका उद्देश के है, तो उसके दो उद्देश हैं जिसको आपको लिखना है, इस पोर्टल का जो मुख्य उद्देश है हुए, महतपूर्ण योजनाओं की निगरानी शाशन की और समिक्षा, तो आपको बताना है को पोर्टल है कौन सा, यहा लाँच किया गया है, मुझे उम्मेद आपको पता होगा, लिखके बतागे ने, तो चलते हैं सिद्धे आउनसर की तरफ, और यह पोर्टल है, अटल मॉनिटरिंग पोर्टल, ताजे सरकार की महतपूर्ण योजनाओं की निगरानी और समिक्षा के लिए अटल मॉनिटरिं अब्यारण में पाई गई है, यह एक बहुत ही इंपोर्टन तितली है, जो अक्सर कहीं दिखती नहीं है, लेकिन जब यह दिखती है, तो वहाँ खबरे बन जाती है, और इस लिहास से जब यह बात निकल कर आई है, तो यह एक्जाम के लिए भी इंपोर्टन हो जाता है, क इसका आंसर देख लेते हैं, आंसर आपको पता है, तो कमेंट बॉक्स में लिखके बताइए, नहीं तो आंसर आपके सामने है, भोर्टन देव अभ्यारण में पाई गई है, ब्लू मौर्मून तितली, नो डाउन करते चलिएगा, और आंसर याद है, तो उसको लिखते चल इसका इसका आपको पता है, रायपूर, बस्तर, बिलास्पूरिया, धमतरी, जल जगार अभियान की शुरुआत की गई है, जल को संगरख्षुन करने के लिए, और लोगों को ये संधेश देश देने के लिए, कि पानी बहुत कीमती है, तो इस लिहाज से उसको बचा कर रखना है, अगला कोईशन देखिए, ट्रेजरर आप पिगी बैंक्स, ये एक किताब है, किस नाम से अंग्रेजी में अनुवादित कविताय मूलता किस लेखक की है, ये एक अंग्रेजी की किताब है, ट्रेजरर यहाँ पे चार आप्षन आपके सामने हैं श्यामलाल चतुरवेदी पर्देशी वर्मा विनोद कुमार शुक्ल या ठाकूर प्यारे лाल तो ラराव पीगी बैंक नाम से अंग्रेजी में अनुअधित कविताय किस लिखक की है इसका आंसर आप मुझे दे बताइए और आंसर पता होगा क्योंकि आप लोग लगातार पढ़ते रहते हैं इसलिहास से मैं देखता हूँ कि आपने करेंट अफेर्स पे अच्छी तैयारी कर रखी है तो ट्रेजरर आप पीगे बैंक्स मूलता विनोत कुमार शुकल की कविताये हैं जो अंग्रेजी में अनुवादित की गई है ट्रेजरर आप पीगे बैंक्स याद रखिएगा वैसे भी विनुत कमा शुकल की जो रशनाएं है वो एक्जाम में लगातार पूछी जाती है तो इस लिहाँ से ट्रेजरर आप पीगे बैंक्स भी पूछा जा सकता है अगला क्वेशन देखिए SDG Sustainable Development Goals District Progress Report 2023 के अनुसार राज्य का कौन सा जिला पहले स्थान पर है SDG District Progress Report 2023 के अनुसार राज्य का कौन सा जिला पहले स्थान पर है हाली में ये रिपोर्ट आईए उसके लिहाँ से चतिरवड़ के सभी जिलों को कटेगरेशन किया गया है और उनमें से आपको बताना है कौन सा जिला है जो टॉप पोजिशन पे है आपके ऑप्शन सामने है धमतरी, बस्तर, रायपूर या बीजापूर धमतरी, बस्तर, या बीजापूर वो कौन सा डिस्टिक है जो SDG डिस्टिक पोग्रेस रिपोर्ट 2023 का नुसार राज्य का अवल जिला है और इसके लवा कौन सा जिला अंतीम इस्थान पर है इसको भियाद रख लिजेगा बीजापूर बीजापूर SDG रिपोर्ट में सबसे नीचे है अगला क्वेशन देखिए इसमविक्षा पोर्टल किस विभाग के द्वारा शुरू किया गया है इसमविक्षा एक पोर्टल है वो किस विभाग के द्वारा शुरू किया गया है यह आपको बताना है अभी आपने देखा अटल मॉनिटरिंग पोर्टल लेकिन अब यह है इस अमिक्षा पोर्टल और यह पर्टिकुलर एक विभाग के दोरा शुरू किया गया है तो वह कौन सा विभाग है वह आपको बताना है पोलिस्वी भाग के दोरा इस अमिक्षा पोर्टल शुरू किया गया है और लगतार उसको गुन गुनाते रही है और लिखते चलिए अगर कोईशन पहली बार देख रहे है तो उसको अलग से कौपी में जरूर नोट डाउन कर लिजएगा ताकि वो चीजेगा आपको बाद में रिवीजन करने में आसानी रहें, इस अमिक्षा पोर्टल किस विभाग के द्वारा शुरू किया गया है, चतिसगर राजकर GST के द्वारा शुरू किया गया है, विभागी अधिकारियों के काम की मौनिटरिंग करने के लिए, विभागी अधिकारियों को मतलब जो भी र चतिस गड़ के नए राज निरवाचन आयुक्त अजय सिंग किस क्रम के निरवाचन आयुक्त हैं। तो आपको बताना है कि अजय सिंग की निरवाचन आयुक्त के लिए तो वो किस क्रम के निरवाचन आयुक्त हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेशन देखिए। ने आंसर देने की कोशिश करिए। बारा से चौदा जून तक रास्ट्री आम महुत्सव कहां मनाया गया। चलते हैं आंसर के तरफ। आंसर है इंद्रा गाधी कर्शी विश्वेद्याले रायपूर। 12 से 14 जून तक रास्ट्री आम महुत्सव इंद्रा गाधी कर्शी विश्वेद्याले रायपूर में मनाया गया। अब आपका एक काम ये है कि आप ही बताइए कि इंद्रा गाधी कर्शी विश्वेद्याले की स्थापना कब होई थी। क्योंकि स्थापना को लेकर भी क्वेश्चन एक दो बार एक्जाम में आ चुका है। तो इसका स्थापना कब हुआ ता किस सथन में हुआ ता वो आप देख लीजेगा अगला कॉशन देखते हैं CCPL के पहले संस्क्रण की विजेता टीम कौन है? CCPL क्या है? 36 गड़ क्रिकेट प्रीमियर लीग के पहले संस्क्रण की विजेता टीम कौन है? IPL के शुरू होने के बाद अब जितने भी स्टेट्स हैं वो खुद का अपना प्रीमियर लीग करवा रहे हैं तो उसी करम में 36 गड़ ने भी पहली बार CCPL कराया है 34 गड़ क्रिकेट प्रीमियर लीग आयोजित कराया है तो इसमें जो विजेता टीम है पहले संस्क्रण की वो कौन है आपको बताना है चार टीमों के नाम यहाँ पे और मेंसे कोई एक टीम है जो पहले संस्क्रण की विजेता है बिलासपूर बुल्स, राइपूर राइनोज, राजनंगाउं या राइपूर इन चारों में से एक option सही है, सही option आपको बताना है आंसर पता है, तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो चलते हैं सिद्य आंसर की तिरब राइपूर राइनोज, राइपूर राइनोज ने किस को हराया, बिलासपूर बुल्स को हराया CCPL के पहले संस्क्रण की विजेता टीम, राइपूर राइनोज, बिलासपूर बुल्स का हराने के बाद, इसको याद रखिएगा अगला कुशन देखते हैं, जून दोजार चौबीस में मनाये गया रामगर महोसो किस करम का संस्क्रण था, रामगर महोसो कहा मनाये जाता है, सरगूजा में आपको पता है, यहाँ पे जो महतपूर गुफा है, सीता बेंगरा अबोस्थित है, इसकी जो नाटक थी, नाटक कि जो नाइका है, उसका नाम है सुतनुका, यह भी याद रखिएगा, तो इस तरह से आप यहाँ पे कुश्चन को थोड़ा सा ब्राट करके पढ़ने के कोशिश करिएगा, ताकि उनकी चीजें सारी आपको बता रहे हैं, आपको बताना है, इस बार जून दोजार चौबी में मनाया गया, रामगण महोसो इस बार 48 क्रम का महोसो था, 22-23 जून दोहजार चौबीस को यह मनाया गया, डेट भी याद रख लिजेगा, कि किस तारीक को इसका एवजन हुआ, ऐसा भी कुश्चन पूसता है, तो रामगण महोसो 22-23 जून को सरगुजा में किस क्रम का, 48 करम का, यहाँ पे वो गुफा है, ठीक है, जहाँ पे कभी कालिदास ने अपनी एक रशना थी थी, वो कौन सी रशना है, वो मुझे आप लिखके बताईए, तो करेंट अफेर का यह सिलसला लागतार जारी रहेगा, उमीद करूँगा को क्वेशन आपको पसंद आ रहे हों आपके तैयारी अच्छी होते रहे हैं, पढ़ते रहे हैं, आगे बढ़ते रहे हैं, जैहित